प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एग्जामसन में। आज हम हिस्ट्री का थर्टींथ लेक्चर लेकर के आए हैं और जैसा मैंने कल आपको बताया था कि आज के दिन हम करेंगे आंध्र सातवाहन वंश। आंध्र सातवाहन वंश की बात करें तो ये काफी बड़ा शासनकाल इनका था। दक्षिण भारत के अंदर इनका शासन हुआ करता था 60 ईसा पूर्व से लेकर के 240 ईस्वी तक, यानी कि 300 वर्ष तक आंध्र सातवाहन वंश ने शासन किया। तो लीजिए हम जल्दी से इसके ऊपर बढ़ते हैं। आंध्र सातवाहन वंश। प्यारे विद्यार्थियों, जैसा मैंने आपको बताया था कि इस वंश की स्थापना सिमुक ने की थी 60 ईसा पूर्व। ये वही सिमुक था जिसने कण्व वंश के अंतिम शासक की हत्या की थी। सिमुक ने 60 ईसा पूर्व से लेकर 37 ईसा पूर्व तक शासन किया और उसके बाद उसका छोटा भाई कृष्ण राजगद्दी के ऊपर बैठा। सातवाहन वंश का साम्राज्य आंध्र प्रदेश से पश्चिम में नासिक, नासिक जो महाराष्ट्र में है, वहां तक फैला हुआ था। कृष्ण के पुत्र का नाम था शातकर्णी। शातकर्णी का नाम आपने सुना होगा, काफी प्रतापी राजा था और उसने दो बार अश्वमेध यज्ञ करवाया था। वही अश्वमेध यज्ञ जो हम कल के वीडियो के अंदर कर चुके हैं, जिसमें घोड़े छोड़े जाते थे विभिन्न डायरेक्शंस में, जिसमें से जिस राजा में ये दम होता था कि वो युद्ध कर सके, वो उन घोड़ों को पकड़ लेता था और जो राजा घोड़ों को पकड़ लेता था उसे मजबूरन युद्ध करना पड़ता था। और एक बार राजसूय यज्ञ कर सम्राट की उपाधि भी धारण की थी। इसने प्रतिष्ठान को अपनी राजधानी बनाया। प्रतिष्ठान गोदावरी के तट पर स्थित है, तो उस जगह को इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था। सातवाहन वंश के सत्रहवें राजा का नाम भी शातकर्णी के नाम पर ही रखा गया। उसे गौतमी पुत्र शातकर्णी के नाम से जाना जाता है। वो जो हम बात कर रहे हैं वो तीसरा शासक था सातवाहन वंश का शातकर्णी, और ये जो था वो सत्रहवां शासक था गौतमी पुत्र शातकर्णी। इसका नाम बहुत ही पॉपुलर है आंध्र सातवाहन वंश में। गौतमी पुत्र शातकर्णी अत्यंत पराक्रमी राजा था। उसने शकों को, पल्लवों को और यवनों को सभी को परास्त किया था, यानी कि उसके जो यश की तूती हर जगह बोल रही थी उस समय। इन्होंने शक शासक नहपान को भी परास्त किया और उसके चांदी के सिक्कों पर अपना नाम लिखवाया, यानी कि उसको परास्त करके उसके चांदी के सिक्के लेकर के उनके ऊपर अपना नाम लिखवाया। ये इन्होंने किया था जो गौतमी पुत्र शातकर्णी थे। इन्होंने वेंकट स्वामी, राजराज महाराज आदि उपाधियां भी धारण की। गौतमी पुत्र शातकर्णी को त्रिसमुद्र तोय पिता वाहन भी कहा जाता है, मतलब कि इनके घोड़ों ने, लोग कहते हैं कि तीनों समुद्र का पानी पिया हुआ था। यहां पर ये लोकोक्ति यूज हो रही है, तीनों समुद्र मतलब तीनों डायरेक्शंस में ये जितने भी शासक थे उनको परास्त कर चुके थे। घोड़े कभी समुद्र का पानी नहीं पीते। यहां पर एक लोकोक्ति यूज की जा रही है कि तीनों डायरेक्शंस में बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर, तीनों महासागर जो हमारे हैं, तीनों समुद्र जो हैं, वो इसकी जद, जद में थी। गौतमी पुत्र शातकर्णी के पश्चात उसका पुत्र पुलवामी 130 ईस्वी में राजगद्दी के ऊपर बैठा। उसने अमरावती स्थित बौद्ध स्तूप के चारों ओर वेष्टनी का निर्माण करवाया। काफी बार पूछ लिया जाता है कि बौद्ध स्तूप के चारों ओर वेष्टनी का निर्माण किसने करवाया, तो पुलवामी। जूनागढ़ अभिलेख के अनुसार, क्योंकि जितने भी अभिलेख हैं या स्तंभ लेख हैं उसी से हमें पता लगता है कि पुराने समय में ये राजा शासन किया करते थे। तो जूनागढ़ अभिलेख के अनुसार पुलवामी शक शासक रुद्रदामन से हार गया था। उसने नगर नवनगर स्वामी, महाराज और दक्षिणा पथेश्वर की उपाधि धारण की थी। सातवाहन वंश का 27वां शासक था यज्ञश्री शातकर्णी, जिसने 174 ईस्वी से 203 ईस्वी तक शासन किया और इसने शकों को हरा दिया। ये जो थे पुलवामी, ये शकों से हार गए थे, लेकिन जो यज्ञश्री शातकर्णी थे 27वां शासक पुलवामी के बाद वाला, उसने क्या किया, पुनः शकों को हराया और शक शासक रुद्रा दामन की पुत्री से विवाह किया। इसके सिक्कों पर जहाज के चित्र मिलते हैं। अब जहाज के चित्रों से हमें यह पता लगता है कि इसके समय में समुद्री व्यापार काफी फैला हुआ था, यानी समुद्र के माध्यम से ये लोग व्यापार किया करते थे। तो ये अंदाजा हमें लगता है कि आंध्र सातवाहन वंश जो थे वो समुद्र व्यापार के अंदर भी परंपरागत रूप से माहिर थे। तो प्यारे विद्यार्थियों, अगर आपको इसका Pdf चाहिए तो आप telegram group से, ग्रुप से ले सकते हैं। आपके लिए, हमारे व्यूअर्स के लिए स्पेशल सुविधा है, तो वहां से आप ले लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और पुनः मैं आपसे कहूंगा कि अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इसको शेयर करें, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, कल फिर एक और नया वीडियो, नया लेक्चर आपके लिए लेकर के आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, जय हिंद।